व्यवहार। हाय फ्रेंड्स, DIVYAGYAN चैनल में आपका हार्दिक स्वागत है और मैं हूं पंकज राय। आज की वीडियो में मैं आप सभी के लिए हिंदी पेडागॉजी अभ्यास प्रश्न पत्र तीन लेकर के आया हूं। चलिए आज का यह अभ्यास प्रश्न पत्र प्रारंभ करते हैं। पहला प्रश्न है, वाचन कौशल का प्रमुख उद्देश्य है। आप भी देख लीजिए चारों ऑप्शन: शुद्ध उच्चारण, भाषाई शुद्धता, मानक भाषा का विकास, मौखिक अभिव्यक्ति को सर्वोत्तम एवं प्रभावी बनाना। तो देखिए मित्रों, वाचन कौशल का प्रमुख उद्देश्य जो होता है वो होता है मौखिक अभिव्यक्ति को सर्वोत्तम एवं प्रभावी बनाना। दूसरा, सरल विषयों पर अपने मत प्रस्तुत करना किस कौशल से, कौशल के विकास से संबंधित है? सरल विषयों पर अपने मत प्रस्तुत करना किस कौशल के विकास से संबंधित है? यहाँ पर प्रश्न जरा ध्यान से देखिएगा। सरल विषयों पर अपने मत प्रस्तुत करने की बात की जा रही है, वह है पठन, वाचन, श्रवण या लेखन। तो मैं आपको बताना चाहूंगा इसका शुद्ध या सही उत्तर है वाचन। प्रश्न संख्या तीन देख लीजिए। चित्र वर्णन से किस कौशल का विकास होता है? वर्णन कौशल का, अभिव्यक्ति कौशल का, वाचन कौशल का या पठन कौशल का? तो यहां सही उच्चारण, अ, सही उसका ऑप्शन है वाचन कौशल का। चलिए अगला प्रश्न, प्रश्न संख्या चार, पठन सामान्य रूप से होता है दो प्रकार का, तीन प्रकार का, चार प्रकार का या पांच प्रकार का? तो जान लीजिए बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है कि पठन सामान्य रूप से होता है। बहुत सारे लोगों को ये नहीं मालूम होता कि पठन कितने प्रकार का सामान्य रूप से होता है। तो इसका शुद्ध उत्तर है या सही उत्तर है दो प्रकार का। पांचवा प्रश्न, आदर्श वाचन का संबंध होता है शिक्षक से, छात्र से, शिक्षक एवं छात्र दोनों से या अधिगम प्रक्रिया से? तो इसका सही उत्तर है शिक्षक से। आदर्श वाचन शिक्षक करता है, उसके बाद विद्यार्थी उसको सुन करके दोहराते हैं, तो उसको कहा जाता है अनुकरण वाचन। प्रश्न संख्या छठवें में आते हैं, आदर्श वाचन का आत्मतत्व है। आदर्श वाचन का आत्मतत्व क्या है? शुद्ध उच्चारण एवं आरोह अवरोह के साथ वाचन करना, या व्याकरण का ज्ञान, या वर्तनी का ज्ञान, या अभिव्यक्ति का ज्ञान। तो जान लीजिए कि इसका सही उत्तर क्या है।
आदर्श वाचन का आत्मतत्व होता है मित्रों शुद्ध उच्चारण उच्चारण एवं आरोह अवरोह के साथ वाचन करना, यानी कि ऑप्शन ए सही है। प्रश्न संख्या सात में चलते हैं। पठन कौशल द्वारा छात्रों में विकसित होती है, क्या विकसित होती है? भाषाई ज्ञान विकसित होता है, या स्वाध्याय की प्रकृति विकसित होती है, या व्याकरण का ज्ञान विकसित होता है, या अवकाश के समय का सदुपयोग होता है। तो पठन कौशल द्वारा छात्रों में क्या विकसित होता है, इसको आप भी जरा अंदाजा लगाइए कि क्या उत्तर हो सकता है। देखिए, पठन कौशल द्वारा छात्रों में जो सबसे अच्छा विकास होता है वह होता है स्वाध्याय की प्रकृति। वह खुद से अध्ययन करना आरंभ करने लगते हैं। अगला, मौन पठन का प्रमुख उद्देश्य है। मौन पठन का प्रमुख उद्देश्य क्या है मित्रों? आप भी जरा दिमाग लगाइए, चारों ऑप्शन पढ़िए, सोचिए। मैं समझता हूं आपने पढ़ना शुरू कर दिया होगा। शीघ्रता से पढ़ने की क्षमता का विकास, थकान कम करना, ध्वनि प्रदूषण कम करना या अनुशासन बनाए रखना। तो मौन पाठन का प्रमुख उद्देश्य क्या है? अगर ये आप जान जाते हैं तो आज से अगर कुछ अच्छा लगता है तो आप भी मौन वाचन चालू कर दीजिएगा। देखिए, मौन वाचन का यानी मौन पठन का प्रमुख उद्देश्य जो है वो होता है शीघ्रता से पढ़ने की क्षमता का विकास करना। जब आप मौन रूप से पढ़ते हैं तो आप थोड़ा फास्ट पढ़ते हैं। चलिए नौवां प्रश्न, छात्रों की कल्पना शक्ति का विकास होता है सस्वर वाचन में होता है, मौन वाचन में कल्पना शक्ति का विकास होता है, या भाषाई ज्ञान से उनकी कल्पना शक्ति का विकास होता है, या व्याकरण के ज्ञान से। आप भी अपना दिमाग दौड़ाइए, मैं समझता हूं आप मेरे साथ साथ ही पढ़ते होंगे ऑप्शंस को भी। तो चलिए देख लेते हैं कि इसका सही उत्तर क्या है। तो देखिए मित्रों, छात्रों में कल्पना शक्ति का जो विकास होता है वो मौन वाचन से होता है। जब विद्यार्थी चुपचाप किसी पैराग्राफ को, किसी अनुच्छेद को, किसी काव्यांश को पढ़ता है तो उसके साथ-साथ उसका अर्थ भी ग्रहण करने की कोशिश करता है। साथ-साथ उसकी कल्पना शक्ति भी, यानी उसकी मस्तिष्क में कल्पनाओं का ताना बाना भी स्टार्ट हो जाता है। तो हम कह सकते हैं कि ऑप्शन बी सही है। चलिए ऑप्शन प्रश्न संख्या दस पे चलते हैं। गदगद स्वर में तथा दीनता के साथ बोलना समस्या है, कौन सी? वाचन कौशल की समस्या है, शिक्षक के व्यवहार की समस्या है, अशुद्ध उच्चारण की है, या मानवीय स्वभाव की?
तो देखिए, यह जो है वाचन कौशल की समस्या है। अगला प्रश्न देखते हैं, एकाग्रता के अभाव से प्रमुख रूप से प्रभावित होता है। अगर हमारे अंदर एकाग्रता का अभाव है तो क्या प्रमुख रूप से प्रभावित होगा? हमारा मौन पठन, लेखन, अधिगम यानी लर्निंग, सीखना, या शिक्षण, टीचिंग, क्या प्रभावित होगा? तो इसका शुद्ध उत्तर या सही उत्तर है मौन पठन। एकाग्रता का अगर अभाव है तो हम मौन पठन नहीं कर सकते। हमने दो लाइन चुपचाप पढ़ी और हमारे अंदर एकाग्रता नहीं है तो हमारा ध्यान कहीं और चला जाएगा और हम बस नज़रें दौड़ाते रह जाएंगे पंक्तियों पर। तो पहला ऑप्शन सही है। बारहवां प्रश्न, भाषा के प्र, भाषा के प्रमुख रूप होते हैं। भाषा के मुख्य रूप से कौन-कौन से रूप होते हैं? ये आपने भाषा लिपि और व्याकरण वाला चैप्टर अगर पढ़ा होगा कभी तो उसमें आपको ये बात मिली होगी। लिखित एवं मौखिक, लिखित एवं मौखिक, पद्य एवं गद्य, निबंध एवं कहानी या व्याकरण एवं नाटक। तो ये चारों ऑप्शन में से कौन सा ऑप्शन सही है? देखिए, भाषा के प्रमुख रूप से दो ही रूप होते हैं, वे होते हैं लिखित एवं मौखिक। क्योंकि भाषा वही कहलाती है जो न केवल बोली जाए बल्कि उसे लिपिबद्ध भी किया जा सके, यानी उसे लिखा भी जा सके। इसलिए भाषा के प्रमुख रूप से दो रूप होते हैं। कुछ विद्वान तीन रूप की भी बात करते हैं, वे कहते हैं कि सांकेतिक रूप को भी सम्मिलित किया जाए, लेकिन सांकेतिक रूप प्रभावी नहीं होता, इस कारण से सांकेतिक रूप को भाषा का मुख्य रूप नहीं माना जाता। तो भाषा के दो ही मुख्य रूप हैं, लिखित एवं मौखिक। चलिए तेरहवां प्रश्न, बिना समय गंवाए आप भी जरा देखिए प्रश्न को और ऑप्शन देखते रहिए ताकि आपका अच्छा अभ्यास हो जाए। मित्रों, हिंदी व्याकरण से related most of the topics, जितनी भी अधिकांशतः सामान्य टॉपिक है हिंदी सामान्य अध्ययन की, वे सारे मैंने ऑलरेडी चैनल पर अपने अपलोड कर दिया है। आपसे अनुरोध है कि आप उसे देखते रहिए। उनसे रिलेटेड कंटेंट को मैं, उनसे रिलेटेड कुछ ऑब्जेक्टिव टाइप के प्रश्नों की श्रृंखला बना करके मैं ऑलरेडी उनकी प्रैक्टिस करा रहा हूं। इसके अलावा भी मैं ऐसे प्रश्न पत्रों का सेट लेकर के आऊँगा जिसमें बहुविकल्पीय प्रश्न यानी कि एमसीक्यू टाइप के, या हम कह सकते हैं कि वेरी शॉर्ट आंसर या ऑब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चंस आपके सामने आते रहेंगे और वो टॉपिक वाइज आएंगे। जैसे मुहावरे है या तत्सम तद्भव है। मैं कोशिश करूंगा कि दो दो तीन तीन टॉपिक को एक एक प्रश्न पत्र में समाहित करूं और आपका अच्छा सा एक अभ्यास करा दूं। चलिए तेरहवां प्रश्न बिना समय गंवाए, शिरोरेखा की उपेक्षा यानी शिरोरेखा को नजर नजरअंदाज करना। शिरोरेखा क्या होती है, एक बड़ी बात होती है। देखिए, शब्दों के ऊपर जो ये लाइन खींची जाती है उसे ही हम शिरोरेखा कहते हैं। शिरोरेखा की उपेक्षा संबंधी दोष को दूर किया जा सकता है।
किसमें? प्राथमिक स्तर पर। अगर ये शिरोरेखा संबंधी या शिरोरेखा की उपेक्षा संबंधी दोष को आपने स्टार्टिंग में ही दूर नहीं किया तो बच्चा इसको उच्च प्राथमिक स्तर पर लेके जाएगा, उसकी आदत बनी रहेगी, फिर ये पूरी ज़िंदगी भर लगी रह जाएगी, वो जल्दी नहीं छूटेगी जब तक कि उसके लिए वो कठोर अभ्यास न प्रारंभ कर दे। इसलिए प्राथमिक स्तर पर ही इसे दूर करना सबसे उचित माना जाता है, तो ऑप्शन ए सही है। प्रश्न संख्या चौदहवां देखते हैं, शब्दगत दूरी का उचित न होना प्रभावित करता है लेखन को। ऑप्शन ए सही है। पंद्रहवां प्रश्न, लेखन कौशल के विकास विकास हेतु सर्वप्रथम छात्र में विकसित होना चाहिए क्या? वाचन कौशल, पठन कौशल, शुद्ध उच्चारण या अक्षरों का ज्ञान? तो इसका सही उत्तर है शुद्ध उच्चारण। लेखन कौशल के विकास हेतु सर्वप्रथम अगर किसी विद्यार्थी में आपको विकसित करना है जैसे टीचर, तो उसका उच्चारण विकसित करिए। The moment he will start speaking and reading correctly, surely he will start writing correctly. तो अगर वो शुद्ध ढंग से पढ़ना चालू कर देगा, बोलना चालू कर देगा, शब्दों का उच्चारण सही ढंग से करने लगेगा, तो उसके लेखन में भी सुधार आने लगेगा। इसलिए लेखन कौशल के विकास हेतु सर्वप्रथम छात्र में उच्चारण विकसित होना चाहिए, वो भी कैसा? शुद्ध। तो ऑप्शन सी सही है। सोलहवां प्रश्न, लेखन कौशल के विकास में सहायक है श्रुतलेख, प्रतिलिपि, पहला और दूसरा दोनों विकल्प सही हैं, या वर्तनी का ज्ञान? तो देखिए मित्रों, इसमें जो है ऑप्शन ए और बी दोनों सही हैं, यानी कि जो सी वाला ऑप्शन है, पहला और दूसरा दोनों विकल्प सही है, ये ऑप्शन सी सही है। इसके तहत लेखन कौशल के विकास में श्रुतलेख भी सहायक होता है और प्रतिलिपि यानी देख करके कॉपी करना भी बहुत ही सहायक होता है। सत्रहवां प्रश्न, लेखन कौशल का प्रमुख उद्देश्य है। तो लेखन कौशल का जो प्रमुख उद्देश्य होता है वह होता है लिखित अभिव्यक्ति को प्रभावी बनाना। अठारहवां प्रश्न देखते हैं मित्रों, शिक्षक की कठिन भाषा के प्रयोग से कुप्रभावित होता है क्या? वाचन कौशल, पठन कौशल, श्रवण कौशल या लेखन कौशल? तो सही है श्रवण कौशल। अगर शिक्षक बहुत अधिक कठिन भाषा का प्रयोग करता है तो उससे विद्यार्थियों के श्रवण कौशल पर प्रभाव पड़ता है, वे अच्छे ढंग से समझ ही नहीं पाएंगे और न सुन पाएंगे, उसे नजर नज़रअंदाज करते जाएंगे कठिन शब्दों को। अगला प्रश्न देखते हैं, प्रश्न संख्या 19, कौशलों के विकास के लिए आवश्यक रूप से ध्यान देना चाहिए।
इसमें ऑप्शन ए और बी यानी पहला और दूसरा दोनों विकल्प सही हैं, ऑप्शन सी वाला जो है ऑप्शन करेक्ट है। बीसवां प्रश्न, छात्रों के व्यक्तित्व विकास का संबंध किस कौशल से है? छात्रों के व्यक्तित्व विकास का जो संबंध है वो वाचन कौशल से है, वाचन कौशल से। तो प्रश्न संख्या 20 का ऑप्शन सी सही है। इक्कीसवें पे आ जाते हैं, आवृत्ति एवं पुनरावृत्ति द्वारा किस त्रुटि को सुधारा जा सकता है? बहुत अच्छा प्रश्न है मित्रों। इसके द्वारा अशुद्ध उच्चारण को सुधारा जा सकता है। दूरदर्शन सर्वाधिक आशापूर्ण दृश्य श्रव्य उपकरण है, क्योंकि संदेश वाहन के इस यंत्र में रेडियो तथा चलचित्र के गुणों का सम्मिश्रण है। यह कथन है किसका? टीपी नन का या घट एवं गेट बेरिच का या डॉक्टर जी डी शर्मा का या जे कृष्णमूर्ति का? तो इसका जो है वो सही उत्तर है घट एवं गेट बेरिच का। मित्रों ये याद करना पड़ेगा। तेईसवां प्रश्न, दूरदर्शन का संबंध है जनसंचार माध्यम से, श्रव्य दृश्य उपकरण से, पहला और दूसरा दोनों विकल्प सही हैं, या शिक्षण अधिगम सामग्री से? तो इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन ए, जनसंचार माध्यम से। जनसंचार का माध्यम है दूरदर्शन। देखिए कभी-कभी दूसरा ऑप्शन भी लगता है कि करेक्ट है, कोई और ऑप्शन भी लगेगा कि ये भी करेक्ट है, लेकिन देखिए जो सबसे ज़्यादा करेक्ट ऑप्शन होते हैं हमें वही चूज करना रहता है। चौबीसवां प्रश्न देखते हैं, शिक्षण अधिगम सामग्री को विभक्त किया जा सकता है तीन भागों में। ऑप्शन ए सही है। पच्चीसवां प्रश्न, प्राथमिक स्तर पर शब्द ज्ञान में किस शिक्षण अधिगम सामग्री का प्रयोग किया जाता है? रेडियो का, टेप रिकॉर्डर का, फ्लैश कार्ड का या श्यामपट्ट का? तो सही उत्तर है फ्लैश कार्ड का। प्राथमिक स्तर पर शब्द ज्ञान अगर बढ़ाना है आपको बच्चों का और आप शिक्षक हैं तो किस शिक्षण अधिगम सामग्री का प्रयोग किया जाएगा? तो उत्तर आया फ्लैश कार्ड का। छब्बीसवां प्रश्न, शिक्षण अधिगम सामग्री के प्रयोग का प्रमुख उद्देश्य क्या होता है? शिक्षण अधिगम प्रक्रिया को रुचिपूर्ण बनाना, छात्रों का मनोरंजन करना, छात्रों को क्रियाशील रखना या छात्रों के अधिगम स्तर को उच्च बनाना। इन चारों ऑप्शन में से कौन सा ऑप्शन सही है? तो देखिए शिक्षण अधिगम सामग्री के प्रयोग का प्रमुख जो उद्देश्य होता है वो होता है शिक्षण अधिगम प्रक्रिया को रुचिपूर्ण बनाना। जब शिक्षक अधिगम सामग्री यानी लर्निंग कुछ मटेरियल को लेकर के आ, प्रयोग करता है तो उससे शिक्षण अधिगम की जो प्रक्रिया होती है वो रुचिपूर्ण और इंटरेस्टिंग बन जाती है। सत्ताईसवां प्रश्न, शिक्षण अधिगम सामग्री का प्रयोग करना चाहिए, अनिवार्य रूप से करना चाहिए, सामान्य रूप से करना चाहिए, या आवश्यकता के अनुसार करना चाहिए, या कभी-कभी करना चाहिए? तो इस प्रश्न का सही उत्तर है आवश्यकता के अनुसार। ऐसा भी नहीं है कि हमेशा करना चाहिए, ऐसा भी नहीं है कि जनरल तौर पे हमेशा करना ही चाहिए, जब ज़रूरत हो तब करना चाहिए। जब आपको एक शिक्षक को लगता है कि हाँ अब हमें टीचिंग एड्स या शिक्षक सहायक सामग्री को लेकर के, शिक्षण सहायक सामग्री को लेकर के जाना चाहिए तब, या प्रयोग करना चाहिए कक्षा में, तब उसे करना चाहिए, यानी आवश्यकता के अनुसार। तो ऑप्शन सी सही है। अट्ठाईसवां प्रश्न, अक्षर चक्र एवं फिसल पट्टी का प्रयोग किया जा सकता है। प्राथमिक स्तर पर, उच्च प्राथमिक स्तर पर पहला एवं दूसरा दोनों विकल्प सही हैं, या भाषा शिक्षण में? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए, प्राथमिक स्तर पर। उनतीसवां प्रश्न देखते हैं, आपके सामने है, उपचारात्मक शिक्षण की आवश्यकता होती है। शिक्षण अधिगम प्रक्रिया में सुधार के लिए होती है, शिक्षण स्तर में सुधार के लिए होती है, निर्धारित लक्ष्य को प्राप्त करने की स्थिति में या सामान्य स्थिति में। तो इसका सही उत्तर है निर्धारित लक्ष्य को प्राप्त करने की स्थिति में। अगला प्रश्न देख लेते हैं, तीसवां, उपचारात्मक शिक्षण की प्रकृति होती है, कैसी होती है? बाल केंद्रित। उपचारात्मक शिक्षण की प्रकृति जो हम बनाते हैं या जो प्लानिंग की जाती है स्कूलों में कि जो बच्चे कहीं छूट रहे हैं या वो मुख्य धारा से जुड़ नहीं पा रहे हैं या उनका लेवल अन्य स्टूडेंट्स के लेवल के बराबर नहीं है, तो जो भी हम, हम रेमेडियल चीज़ें चलाते हैं उनके लिए, जो एक्स्ट्रा चीज़ें हम करते हैं, शिक्षण करते हैं, वो बाल केंद्रित होता है, यानी स्टूडेंट बेस्ड होना चाहिए। ठीक है, वो शिक्षक केंद्रित नहीं होता, वो विषय केंद्रित नहीं होता, वो शिक्षण विधि केंद्रित नहीं होता, वो असली तौर पर देखा जाए तो बाल केंद्रित होता है। विद्यार्थी को क्या चाहिए, क्या वो पसंद करता है, किस ढंग से वो सीख सकता है, इत्यादि चीज़ें इसमें ध्यान दी जाती हैं। तो देखिए, ज़्यादा डिटेल में बताऊंगा तो प्रश्न, ये वीडियो लंबी होती जाती है। आप कहते हैं कि भाई थोड़ा कम एक्सप्लेन करिए, इस बात का भी ध्यान रखता हूँ। तो चलिए, इन्हीं शब्दों के साथ आपको बहुत बहुत धन्यवाद कि आप मेरे साथ हमेशा बने रहे हैं और आगे भी बने रहेंगे। अगली वीडियो में कुछ और विषयों के साथ मैं आपके सामने फिर से उपस्थित होऊंगा।
धन्यवाद बोलने से पहले आपसे अनुरोध है कि अगर आपने लाइक नहीं किया है तो कर लीजिए, आपको अच्छा लगा हो तो। और कुछ कमेंट लिखना चाहते हैं मेरा मनोबल बढ़ाने के लिए तो प्लीज़ लिख दीजिए। अगर जानबूझ करके ऐसे ही यूं ही डिसलाइक करना चाहते हैं तो आपसे अनुरोध है कि ऐसा ना करें, इससे मेरा मनोबल डाउन होता है। और अगर आप नए व्यूअर हैं तो सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन दबाना ना भूलिए, ताकि जो कुछ भी मैं बनाऊं वीडियो आप तक आसानी से पहुंचे और आपको उसका इंटीमेशन मिलता रहे, सूचना मिलती रहे। तो बहुत बहुत धन्यवाद मित्रों।